आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ब्लैक फंगस पर आईएमए अध्यक्ष डॉक्टर राजीव उपाध्याय ने बताया कि सही समय पर ही बीमारी का सही इलाज ही है। साथ ही किसी प्रकार का काला निशान और आंखों में कोई परेशानी होने पर चिकित्सकों से संपर्क करें, न कि लोग सोचें कि ये ब्लैक फंगस है।
ब्लैक फंगस पर आईएमए अध्यक्ष डॉक्टर राजीव उपाध्याय ने बताया कि सही समय पर ही बीमारी का सही इलाज जरूरी है। साथ ही किसी भी प्रकार का काला निशान और आंखों में कोई परेशानी होने पर चिकित्सक से संपर्क करें, न कि लोग सोचें कि ये ब्लैक फंगस है।
आजकल सारे लोग परेशान हैं, जिनको कोविड हुआ है या जिनके रिश्तेदारों को कोविड हुआ है या जिनकी जान पहचान में कोविड हुआ है, या खुद को सिर में ज़रा दर्द हो गया, नाक ज़रा बंद हो गई या चक्कर से आ गए, पेट में दर्द हो गया, तुरंत परेशान हो जाते हैं। डॉक्टर साहब देखिए तो मुझे कहीं काला फंगस तो नहीं हो गया, म्यूकर माइकोसिस तो नहीं हो, सुना जा रहा है आजकल बहुत चल रहा है, बहुत लोग है। ऐसा नहीं है, ये उन्हीं लोगों को होता है जिनकी शुगर ख़राब हो और शुगर भी बहुत ख़राब हो, कंट्रोल नहीं हो। दूसरा उन लोगों के जिनकी कि इम्यूनो सप्रेशन दवाएं चल रही है, जैसे किडनी ट्रांसप्लांट का मरीज है या कोई ये जोड़ों के दर्द की इनकी दवाएं चल रही है, इम्यूनो सप्रेशन दवा चल रही है, ऐसे मरीजों को होने के चांस है, वो भी लाखों में एक आध।
सरदर्द, सांस लेने में परेशानी, बुखार, धुंधलापन, खांसी, नाक बंद होना, साइनस का दर्द, संक्रमित हिस्से में कालापन आना, चेहरा सूज जाना, आंखें लाल होना ब्लैक फंगस के लक्षण हैं।
और दूसरा ये कहते हैं कि आप स्टेरॉइड दे रहे हैं कि मुझे म्यूकर माइकोसिस काला फंगस तो नहीं है, ऐसा नहीं है। किसी भी आदमी को अगर हम स्टेरॉइड दे रहे हैं तो आठ दस दिन देते हैं, हो सकता है ज़रूरत पड़े तो महीने भर तक देते हैं कोविड के अंदर, लेकिन उसको काला फंगस होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं, रेयर होते हैं। और अभी तक मेडिकल कॉलेज और आगरा में प्राइवेट हॉस्पिटल में लाके आज सात या आठ केस हैं, तो आपको डरने की कतई ज़रूरत नहीं है। जिन्हें कोविड हुआ है और ठीक हो रहे हैं तो लाखों में एक आध को किसी को रेयरली होगी, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर हो रही है उनको तो इलाज होगा, इलाज होकर ठीक होगा, इलाज के साथ साथ ऑपरेशन की ज़रूरत है वो भी होगा।
आईएमए अध्यक्ष डॉक्टर राजीव उपाध्याय ने बताया कि अगर आपको म्यूकोरमाइकोसिस के कोई भी लक्षण नजर आते हैं तो आप तुरंत अस्पताल जाएं और डॉक्टर को बताएं। डॉक्टर आपके संक्रमित हिस्से का सैंपल लेकर उसे जांच के लिए लैब भेजते हैं। लैब में सैंपल की जांच करके पता लगाया जाता है कि ये ब्लैक फंगस है या नहीं। यदि ब्लैक फंगस पाया जाता है तो जिस हिस्से में फंगस होता है उसे निकाल दिया जाता है ताकि दूसरे हिस्सों में ये ना फैल सके। इसके साथ ही इलाज के लिए कुछ इंजेक्शन लगाए जाते हैं और ये कई दिनों तक लगते हैं। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।